ये video science class ten chapter ten का पार्ट वन है और यह चैप्टर है लाइट Reflection and Refraction। तो Reflection के बारे में आपने पहले भी पढ़ा है, पहले के क्लासेस में पढ़ा है। तो यहाँ पर आपको Refraction एक नया टॉपिक मिलेगा। Reflection के बारे में भी बहुत सारा चीज आपको पढ़ना है। We see a variety of objects in the world around us. तो हम लोग अपने चारों ओर बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स को देखते हैं। तो आपने यह ध्यान दिया होगा कि इन ऑब्जेक्ट्स को हम लोग डार्क में नहीं देख सकते। इन ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए लाइट की आवश्यकता होती है। What makes things visible? तो पहला प्रश्न यही पूछा गया है आपसे कि वह कौन सा चीज है जिससे कि हम किसी चीज को देख पाते हैं। During the day the sunlight helps us to see object. दिन के समय सनलाइट के कारण हम लोग ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। तो वह कौन सा प्रोसेस है जिसके कारण कोई ऑब्जेक्ट विजिबल होता है, हमको अपनी आंखों से दिख पाता है। तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका आंसर लिखा हुआ है, an object reflects light that falls on it. तो एक ऑब्जेक्ट जो है अपने ऊपर वह जो लाइट पड़ता है वह रिफ्लेक्ट कर देता है। Reflection तो आप पहले से ही पढ़ चुके हैं। तो वह लाइट को क्या कर देता है, रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब लाइट उससे टकरा के हमारे आंखों तक पहुंचता है। This reflected light when received by our eyes enables us to see the things. और यही रिफ्लेक्टेड लाइट जब हमारे आंखों तक पहुंचता है तो हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका यहां से यहां आंसर है, लेकिन ये सब प्रश्न एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं। इसमें मुख्य रूप से न्यूमेरिकल पूछा जाता है और डेफिनेशन वगैरह भी पूछा जाता है, और जो जो प्रश्न पूछे जाते हैं वह मैं आपको धीरे-धीरे बताते चला जाऊंगा। We are able to see through transparent medium as light is transmitted through it. तो हम लोग ट्रांसपेरेंट मीडियम के आर पार देख सकते हैं, ये सब बातें आप जानते हैं। There are a number of common wonderful phenomena associated with light such as image formation by mirrors, the twinkling of a star, the beautiful colors of a rainbow, bending of light by a medium and so on. तो अब देख सकते हैं यहाँ पर एक ग्लांस दिया गया है चैप्टर का, जहां पर इन्हीं सारे बातों को आपको पढ़ना है। जैसे कि मिरर के द्वारा बहुत सारा इमेज का फॉर्मेशन, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार क्या होता है, रेनबो का फॉर्मेशन क्या होता है, मतलब बहुत सारे नए नए चीज़ों को आपको पढ़ना है जिससे कि आपको एग्जाम में भी प्रश्न पूछे जाएंगे। A study of properties of light help us to explore them. तो आप देख सकते हैं कि प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट के बारे में यहाँ बताया गया है। By observing the common optical phenomena around us, we may conclude that light seems to travel in straight line. तो यहाँ पर एक प्रॉपर्टी यह दिखाया गया है कि लाइट कैसे ट्रेवल करता है, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है। The fact that a small source of light cast a sharp shadow of an opaque object points to this straight line path.
Usually indicate as ray of light. तो आप देख सकते हैं कि लाइट रे के रूप में ट्रैवल करता है, स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। तो इसका क्या प्रमाण है कि यदि इसके पाथ में कोई ऑब्जेक्ट आ जाएगा, बल्कि ऑब्जेक्ट आ जाएगा, तो ये क्या करेगा, इसका एक शेडो बनाता है। तो यह बताता है कि लाइट एक रे के रूप में ट्रैवल कर रहा है और स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहा है। Usually indicates as a ray of light. Light क्या है, एक रे होता है जो कि स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहा है। In this chapter, we shall study the phenomena of reflection and refraction of light using the straight line propagation of light. तो इस चैप्टर में हम लोग Reflection के बारे में पूरा डिटेल पढ़ने वाले हैं, Refraction के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। These basic concept will help us in the study of some of the optical phenomena. और इसी के द्वारा हम लोग नेचर में हो रहे बहुत सारे ऑप्टिकल फिनोमेना को भी स्टडी कर सकते हैं। We shall try to understand in this chapter the reflection of light by spherical mirror and refraction of light in their and their application in real life situations. तो बहुत सारे इसका यूज भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो ये तो था एक इंट्रोडक्शन, लेकिन इंट्रोडक्शन में भी क्या प्रश्न आते हैं? हाँ, यहाँ से प्रश्न आपको आते हैं और यह है हमारा येलो बॉक्स। तो येलो बॉक्स आपको मुख्य रूप से पढ़ना है। तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा? अभी हम लोगों ने पढ़ा कि लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, रे की तरह चलता है, स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। और हम लोगों ने दो वर्ड भी यहाँ पे पढ़ा, एक पढ़ा Reflection of light और दूसरा पढ़ा Refraction of light. लेकिन क्या आप जानते हैं कि डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? तो आप देख सकते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट यहाँ पर बताया गया है। तो यहीं से आपका पहला प्रश्न शुरू होता है जो कि एग्जाम में भी पूछा जाएगा। तो सबसे पहला प्रश्न आ गया, what is the diffraction of light. यहां से आपका पहला प्रश्न आ गया। If an opaque object on the path of light becomes very small, light has a tendency to bend around it and not walk in a straight line, an effect known as the diffraction of light. तो यह है इसका आंसर। तो मैं बता देता हूं कि डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा कि लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, लेकिन जब लाइट के सामने कोई एक छोटा सा ऑब्जेक्ट आ जाए, शार्प ऑब्जेक्ट आ जाए, तो यह क्या करता है, इसके चारों ओर बेंड कर जाता है। If an opaque object on the path of light becomes very small, light has a tendency to bend around. Light इसके थोड़ा सा क्या करेगा, बेंड कर जाएगा इसके चारों ओर। मतलब वह फिर स्ट्रेट लाइन में नहीं जाके क्या हुआ, थोड़ा सा बेंड हो जाएगा। And not walk in a straight line, और स्ट्रेट लाइन में यह नहीं चल रहा है, थोड़ा सा क्या कर जा रहा है, बेंड कर जा रहा है। इसी इफेक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक चित्र को दिखाया है आपको। ये देख सकते हैं एक ब्लेड है और इसके चारों ओर ये देख सकते हैं आपको जो दिख रहा है लाइट का यह जो प्रभाव, इसे ही हम लोग कहते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। इसका मतलब है कि यदि लाइट को यहां से देख सकते हैं आप, लाइट को यहां पास कराया जा रहा है और लाइट किससे होके गुजर रहा है, एक रेजर ब्लेड से होके गुजर रहा है। तो देख सकते हैं आप किस प्रकार से एक पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। यही पैटर्न है, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। इसके बारे में आगे के क्लासेस में आप ज्यादा पढ़ेंगे। तो यहां से इन बातों को आप थोड़ा समझने का कोशिश करेंगे क्योंकि ये नई बातें हैं। तो ये था diffraction of light. Diffraction of light क्या कह रहा है कि लाइट स्ट्रेट लाइन से थोड़ा सा क्या हो जा रहा है, बेंड कर जा रहा है, बेंड कर रहा है। यदि इसके सामने क्या है, कोई शार्प ऑब्जेक्ट आए, कोई स्मॉल ऑब्जेक्ट को रखा जाए, कोई वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट को रखा जाए तो ये बेंड कर जा रहा है। मैंने दिखाया भी पैटर्न किस प्रकार का पैटर्न दिखता है यदि डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होता है। Then the straight line treatment of optics using ray fails. तो इस प्रकार से यह बता रहा है कि ये लाइट स्ट्रेट लाइन में जो चलता था वह तो अब नहीं चल रहा है। To explain phenomena such as diffraction, light is thought of as a wave. तो लाइट को यहां पर किस प्रकार से माना जा रहा है, तो लाइट को यहां पर एक वेव के जैसा माना जा रहा है। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, लाइट को हम लोग वेव की तरह भी मानते हैं और पार्टिकल की तरह भी मानते हैं। शुरुआत में ला-, लाइट को पार्टिकल के जैसा माना जाता था। उसके बाद क्या हुआ, बहुत सारा एक्सपेरिमेंट हुआ, तो आपने देखा कि किस प्रकार से ये डिफ्रैक्शन शो करता है। तो उसके बाद लाइट को वेव के जैसा मान, लाइट को वेव के जैसा माना जाने लगा। इसके बाद क्या हुआ, लाइट कुछ और भी फिनोमेना शो करता है जिसके कारण अगेन हम लोग उसको स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स मानते हैं। तो मैं यहाँ कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं आपको। तो लाइट वेव की तरह भी बिहेव करता है और स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है। To explain the phenomena such as diffraction, light is thought of as a wave. तो लाइट डिफ्रैक्शन का फिनोमेना शो करता है और यदि ये डिफ्रैक्शन शो करता है तो लाइट को हम लोग क्या मानते हैं, एक वेव की तरह मानते हैं। The details of which you will study in higher classes, तो आप इसका डिटेल हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, लेकिन यहां से आपका प्रश्न आएगा और यह प्रश्न है कि लाइट एक वेव की तरह बिहेव करता है, तो बताइए इसके लिए एक फिनोमेना जिससे हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं कि लाइट एक वेव की तरह बिहेव करता है, तो यह है डिफ्रैक्शन। यदि आपको एग्जाम में पूछा गया कि लाइट एक वेव की तरह बिहेव करता है तो इसके लिए एक फिनोमेना का न-, नाम बताइए जो कि यह प्रूव करता है कि लाइट एक वेव है, तो यह फिनोमेना क्या हो गया आपका, डिफ्रैक्शन। लाइट का डिफ्रैक्शन होता है जो यह शो कर रहा है कि लाइट कैसा बिहेव कर रहा है, वेव की तरह।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं और यह देखते हैं कि क्या लाइट सिर्फ एक वेव की तरह ही बिहेव करता है। The details of which you will study in higher classes. Again at the beginning of 20th century, it became known that the wave theory of light often becomes inadequate for treatment of the interaction of light with matter. लेकिन 20वीं शताब्दी में आप देख सकते हैं लाइट का इंटरेक्शन किससे कराया गया, मैटर से कराया गया। और तब पाया गया कि लाइट जो है समवॉट एक स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है। तो यहाँ आपने देखा, शुरू में हम लोगों ने क्या देखा कि लाइट में डिफ्रैक्शन होता है और डिफ्रैक्शन के कारण हम लोग इसको वेव मानते हैं। लेकिन बाद में जब एक्सपेरिमेंट किया गया और लाइट का इंटरेक्शन मैटर के साथ कराया गया तो यह पाया गया कि लाइट कैसा बिहेव करता है, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है। तो यहाँ से भी आपका एक प्रश्न आ जाएगा कि लाइट स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह बिहेव करता है, ये किस एक्सपेरिमेंट से पता चलता है। तो आप देख सकते हैं treatment of the interaction of light with matter. जब लाइट का ट्रीटमेंट या फिर बोलें कि लाइट का इंटरेक्शन मैटर के साथ कराया जाता है तो यह शो करता है कि लाइट कैसा बिहेव करता है, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह बिहेव करता है। शायद यह बात आप पूरी तरीके से समझ नहीं पा रहे होंगे तो मैं इसे आपको दिखा रहा हूं। तो आप देख सकते हैं यहाँ एक चित्र मैंने दिखाया है, यह देख सकते हैं यह लाइट है जो कि फोटोन के रूप में है। आगे मैं बताऊंगा आपको फोटोन क्या है। तो ये लाइट जब एक मेटल पर पड़ रहा है, ये देखिए यही है मेटल, मतलब यह क्या हो गया, एक पदार्थ हो गया। तो यह जब मेटल पे पड़ रहा है तो इसमें जो लूजली बॉन्डेड आपके इलेक्ट्रॉन है, या बोलें कि लूजली जो इलेक्ट्रॉन इसमें होते हैं, उसको ये क्या करता है, यहाँ से इजेक्ट करा सकता है। देखिए यहाँ से लाइट पड़ा और लाइट के कारण यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, इजेक्ट हो रहा है इस मेटल से। तो लाइट का इंटरेक्शन किससे हो गया, मैटर से हो गया। और लाइट का इंटरेक्शन जब मैटर से हो रहा है तो यह कैसा बिहेव शो कर, कर रहा है, तो यह एक पार्टिकल की तरह, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल की तरह नेचर को शो कर रहा है। तो हमने अभी तक देखा कि डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होता है जो शो कर रहा है कि लाइट वेव की तरह बिहेव कर रहा है, और साथ में interaction of light with matter हो रहा है जो कि यह शो कर रहा है कि लाइट क्या है, स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स है। This confusion about the true nature of light continued for some years. तो अब यह प्रश्न उठा कि लाइट फिर वेव है या फिर स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल है, तो इसमें हमेशा कंफ्यूजन बना रहा। For some years till the till a modern quantum theory of light emerged. तो उसके बाद आ गया आपका modern quantum theory of light.
In which light is neither a wave nor a particle. तो आप देख सकते हैं जिसमें लाइट को ना ही वेव माना गया है और ना ही पार्टिकल माना गया है, लेकिन न्यू थियरी रिकॉन्सिल्स, मतलब यह दोनों बातों को एक साथ मर्ज करता है और बोलता है the particles property of light with the wave nature. यह बोलता है कि लाइट पार्टिकल प्रॉपर्टी शो करेगा। लाइट कैसा प्रॉपर्टी शो करेगा? Particle property with wave nature. मतलब लाइट जो है वह ड्यूअल बिहेवियर शो करता है, वेव की तरह भी और पार्टिकल की तरह भी। तो मॉडर्न क्वांटम थियरी यही कहता है कि लाइट जो है वह पार्टिकल प्रॉपर्टी शो करता है विथ वेव नेचर। तो यहाँ से भी आपका एक प्रश्न आता है, what is modern quantum theory of light. तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं या अपने हेल्प बुक से भी लिख सकते हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे कि बहुत सारा प्रश्न आपको पूछा जाता है। तो अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ेंगे, Reflection ऑफ लाइट, अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।